हेलो एवरीवन, तो आज हम क्लास एट्थ जो है उसमें साइंस सब्जेक्ट जो है उसके कुछ चैप्टर्स को स्टडी करेंगे। अभी स्टार्ट किया है, सेकेंड चैप्टर है microorganisms friends and foe. Okay, first chapter जो है वो एग्रीकल्चर एंड मैनेजमेंट है, थोड़ा खेती बाड़ी के बारे में है, उसको बाद में स्टडी करेंगे। ये चैप्टर जो प्रेजेंट कंडीशंस है उनके हिसाब से सही है, मेरे हिसाब से सही है, तो अच्छा है, आपको नई जानकारी मिलेगी। और अभी जो है एक वायरस का कोविड नाइन्टीन आप जानते हो कितना ज़्यादा अफेक्ट है, तो उन्हीं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में इस चैप्टर में स्टडी करेंगे। तो इस इसलिए इस चैप्टर को सिलेक्ट करा है पहले। तो पहले जो है microorganisms friend and foe, जो टर्मिनोलॉजी है उसी को समझ लेते हैं, जो वर्ड है उसी को समझ लेते हैं। तो वर्ड जो यूज़ हुआ है वो वर्ड है माइक्रो ऑर्गेनिज्म। देखिए एक्चुअल में पूरा जो धरती है, पूरा जो अर्थ है, उसके ऊपर आप जानते हो बड़ा बड़ा क्लासिफिकेशन कौन कौन सा है। तो प्लांट्स हैं बहुत सारे, एक एल्गी से लेकर बड़े से बड़े रेडवुड बहुत बड़े पेड़ हैं, एनिमल्स हैं बहुत सारे। तो क्या धरती पे क्या प्लांट्स और एनिमल्स ही हैं? नहीं, एक चीज़ और है और वो क्या है? माइक्रोब्स। क्लियर? माइक्रोब्स मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म। माइक्रो वर्ड जो है माइक्रो, इसका मतलब क्या होता है? बहुत ज़्यादा छोटा, टू स्मॉल, या अपन बोल सकते हैं टाइनी ऑर्गेनिजम्स। टाइनी वर्ड भी बहुत बड़ा है उनके लिए तो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ही सूक्ष्म होते हैं, बहुत ज़्यादा माइक्रोन साइज होता है इनका। तो ऑर्गेनिजम्स जिनका जो बहुत ज़्यादा छोटे हैं, टू स्मॉल हैं, उनके बारे में स्टडी करेंगे जिनको हम नहीं देख सकते, we can not see them through naked eye. अपनी जो ये खुली आंखें हैं उनसे हम उनको ऑब्जर्व नहीं कर पाते, तो उनके बारे में जो है स्टडी करेंगे। तो microorganisms, okay, friend and foe. Friend मतलब से ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो हमारे मित्र हैं, क्या हमें फ़ायदा करते हैं, उनका कुछ यूजफुलनेस है हमारे लिए, कुछ उपयोग है, या हमारे शत्रु हैं, फोए हैं, उसके बारे में जो है हम पढ़ने वाले हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से शुरुआत करते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है उससे शुरुआत करते हैं। A very small living things That we can only see with magnify glass. तो बहुत छोटे ऑर्गेनिज्म जिनको हम केवल और केवल मैग्नीफाई ग्लास जो होते हैं, आपने लेंस देखा होगा, जो ज्वेलर्स होते हैं वो उनके पास देखा होगा, और सीआईडी बहुत देखते हैं आप, उसमें देखा होगा आपने। तो मैग्नीफाई ग्लास जो होता है उससे बड़ा करके देखा जाता है इनको। या आपने अपने स्कूल का जो बायो लेबोरेटरी है उसके अंदर माइक्रोस्कोप को ऑब्जर्व करा होगा, तो उनके थ्रू जो है उनका, उनको देखा जा सकता है केवल और केवल। आप नेक्ड आई के थ्रू जो है microorganism को ऑब्जर्व नहीं कर सकते। तो a very small living organism that we can only see with magnify glass. तो बहुत छोटे ऑर्गेनिज्म जिनको केवल और केवल हम जो है मैग्नीफाई ग्लास या माइक्रोस्कोप की हेल्प से ही देख सकते हैं, आर कॉल्ड microorganisms. इनको माइक्रोब्स भी बोला जाता है। ये नोट्स मैंने इसलिए बनाए हैं क्योंकि ये जो प्रेजेंट बुक है ये एडवाइज़र है और इसमें अपना सिलेबस से हटकर बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आप जो है इन नोट्स के थ्रू जो है इसको नोट कर लीजिएगा। Micro organisms are present everywhere. अब ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो रहते कहाँ पर है? दूसरा क्वेश्चन ये, आपने प्लांट्स अपने आसपास देखते हैं, आप एनिमल्स बहुत सारे ऑब्जर्व करते हैं, लेकिन उनका हमको सबको पता है वो कौन कहाँ रहता है, लेकिन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहाँ रहते हैं? तो micro organisms lives in soil, जो मिट्टी हम देखते हैं उसके अंदर रहते हैं, जो हवा है उसमें भी है, और जितने भी ऑब्जेक्ट आप अपने चारों तरफ देखते हैं उस पर भी है, आपकी स्किन के ऊपर भी है, आपकी बॉडी के अंदर भी है, मतलब एवरीवेयर सब जगह मिलते हैं micro organisms. Some are useful, कुछ जो हैं वो आपके लिए उपयोगी हैं, आपकी हेल्प करते हैं, और कुछ जो हैं वो आपके लिए खतरनाक है। When we collect moist soil, जब आप किसी गीली मिट्टी को, मॉइस्ट सोइल जो नम मिट्टी है, गीली मिट्टी है, उसको कलेक्ट करते हो and added water in it, और इसके अंदर अगर थोड़ा सा पानी अगर आप डाल दें, then we can see full of tiny organisms. तब आप जो है माइक्रोस्कोप के थ्रू बहुत सारे छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स को देख पाएंगे। तो ये बात है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में, ये था इनका इंट्रोडक्शन। अब देखिए, micro organisms play both useful and harmful role. अब ये जो है हमारे लिए कुछ यूजफुल भी हैं तो कुछ जो है हार्मफुल भी हैं। They have role in preparation of curd. जो दही बनता है तो किसकी वजह से बनता है? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से। कैसे? देखिए, कर्ड फॉर्मेशन जो होता है, जो दही हम बनाते हैं, कर्ड फॉर्मेशन क्या कैसे बनाते हैं? गर्म दूध, हल्का गर्म दूध होता है, मान लीजिए इसके अंदर जो है ल्यूकवार्म मिल्क है, हल्का गुनगुना दूध है, मिल्क है, इसमें हम क्या ऐड करते हैं? इसमें हम ऐड करते हैं थोड़ा सा कर्ड, दही ऐड करते हैं। दही ऐड किया तो दही के अंदर क्या था एक्चुअल में? दही के अंदर एक बैक्टीरिया था जिसका नाम था लैक्टोबैसिलस।
ये बैक्टीरिया जब इसके अंदर चला गया तो इसने क्या कर दिया, अपना रिप्रोडक्शन कर दिया। ये मैं इतने बड़े बना रहा हूँ, इसमें बहुत सारे microorganism आ जाएँ। इन इसने अपना रिप्रोडक्शन शुरू कर दिया और पूरा जो मिल्क है उसको कन्वर्ट कर दिया किसके अंदर, कर्ड के अंदर। तो किसने हेल्प करा, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया ने। ये याद रहे तो ठीक बैक्टीरिया, वरना आप जो है जानकारी के लिए बहुत अच्छी चीज़ें हैं। तो कर्ड फॉर्मेशन में जो है हमारी हेल्प करता है। दूसरे, उसके बाद ब्रेड का जो फॉर्मेशन होता है, केक जो बनाते हैं, एल्कोहल जो बनाते हैं, उन सब के लिए भी बहुत ज़रूरी है microorganisms. कैसे ज़रूरी है, देखिए ब्रेड जो है किससे बनता है, मैदा, जो मैदा आटा होता है उससे बनता है, क्लियर। केक जो होता है वो भी इससे बनता है या इन्हीं सब चीज़ों से बन, बनाया जाता है। एल्कोहल जो होती है उसको अलग-अलग कंपाउंड से बनाया जाता है। हम शुगर बोल सकते हैं या अनाज बोल सकते हैं, जो सीरियल्स होते हैं उससे भी जो एल्कोहल है उसको बनाया जाता है। होता क्या है एक्चुअल में, जब इनको प्रिपेयर किया जाता है तो इनके प्रिपरेशन के अंदर एक फंजाई, एक फंजाई, एक फंगी होती है बहुत छोटा, जिसका नाम है यीस्ट। यूनिसेलुलर फंगी है, एक सेल वाली फंगी है, जिसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा है। ओके, ये यीस्ट है, इसका पाउडर डाला जाता है। ये जो मैदा जिससे हम ब्रेड और केक बनाएंगे, क्लियर, तो उसके अंदर यीस्ट डाला जाता है और ये यीस्ट क्या करता है फिर, ये रिप्रोडक्शन करता है, मतलब अपनी बहुत सारी कॉपी तैयार कर देता है और उस ब्रेड और केक को का जो साइज़ होता है वो इंक्रीज कर देता है, मतलब उसको फुला देता है, सोलन अप कर देता है। तो इससे इस तरीके से जो है ब्रेड और केक का फॉर्मेशन करवाया जाता है। शुगर और सीरियल जो होती है, जो चीनी होती है और जो अनाज होता है, उसके अंदर भी क्या डाल दिया जाता है, यीस्ट डाल दिया जाता है। और यीस्ट क्या करता है, यीस्ट काफ़ी लंबे समय तक इन पे प्रोसेस करता है और फिर इनको जो है कन्वर्ट कर देता है किसके अंदर, एल्कोहल के अंदर। तो ऐसे जो है एल्कोहल या शराब जो है उसका प्रोडक्शन किया जाता है। उसके अलावा they have role in cleaning environment. कुछ जो है हमारे इन्वायरमेंट को भी क्लीन करते हैं, बताते हैं आपको। जैसे आ, कोई भी आपने जो फल फ्रूट खाया उसका छिलका जो है, पील जो है, उसको ऐसे ही डाल दिया। कोई ऑर्गेनिज्म जो है मर गया, मिट्टी के अंदर पड़ा है, तो उसको डिकम्पोज कौन करता है, उसको डिकम्पोज microorganism करते हैं। कुछ समय बाद आप देखते हो वो जो छिलके पड़े हुए थे, वो जो ऑर्गेनिज्म डिकम्पोज हो रहा है, वो उनको डिकम्पोज कौन कर रहा है, उनको डिकम्पोज कर रहे हैं ये microorganisms. इसके अलावा जो मेडिसिन है, दवाइयाँ हैं, उनको बनाने के लिए भी इनको काम में लिया जाता है। बहुत सारे फंजाई, बहुत सारे बैक्टीरिया जो हैं, बहुत सारे वैक्सीन जो टीका लगाए जाते हैं, उन सब के अंदर बैक्टीरिया यूज करे जाते हैं। और सॉइल फर्टिलिटी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं microorganism. अब सॉइल फर्टिलिटी क्या है, फर्टिलिटी होती है उपजाऊपन। ओके, तो कैसे उपजाऊपन कैसे बढ़ाती है मिट्टी? तो देखिए, जो सॉइल होती है उस सॉइल के अंदर बहुत सारे माइक्रोऑर्गेनिज्म होते हैं। ये माइक्रोऑर्गेनिज्म जो होते हैं क्या करते हैं, जो एटमॉस्फेयर के अंदर नाइट्रोजन गैस है उस नाइट्रोजन गैस को कन्वर्ट कर देते हैं किसके अंदर, NO2 और NO3 के अंदर। मतलब कहा जाए तो नाइट्राइट के अंदर, नाइट्रेट के अंदर। ओके, अब इनको क्या करेंगे, इनको प्लांट्स जो है एब्जॉर्ब कर लेंगे, क्योंकि प्लांट्स का मेन न्यूट्रिएंट क्या होता है, प्लांट्स जो है उसका मेन न्यूट्रिएंट जो होता है वो क्या होता है, वो नाइट्रोजन होता है। अच्छा, आप जो खाद डालते हो, यूरिया जो डालते हो, वो किससे बनी है, वो इस नाइट्रोजन से ही बनी है। तो ये जो ऑर्गेनिज्म है, microorganism जो मिट्टी के अंदर है, ये क्या कर रहे हैं आपके लिए, ये नाइट्रोजन बना रहे हैं आपके लिए, ये नाइट्रोजन के कंपाउंड बना रहे हैं। उससे क्या होगी, प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी। तो इस तरह से जो है ये मिट्टी को उपजाऊ भी करते हैं। Microorganisms are classified into four major groups. अब ये जो माइक्रोऑर्गेनिज्म है उनको चार ग्रुप में डिवाइड किया गया है, या ऐसा समझ लीजिए चार कैटेगरी होता है, चार प्रकार के होते हैं। बैक्टीरिया होते हैं, नाम बहुत बार सुना होगा, फंजाई होते हैं, प्रोटोजोआ होते हैं और एल्गी होते हैं। तो चार तरह के क्लासिफिकेशन, चार तरह के मेजर ग्रुप हैं इन microorganisms के। आगे देख लेते हैं वायरसेस आर ऑल्सो, अच्छा इनके बारे में डिटेल करेंगे हम आगे, बताएँगे आपको बैक्टीरिया के अंदर कौन-कौन से बैक्टीरिया, फंजाई के अंदर कौन से, प्रोटोजोआ में क्या आते हैं, एल्गी में क्या आते हैं। वायरसेस आर ऑल्सो, वायरस जो है इनके अलावा देखो इसमें कहीं मैंने वायरस को इंक्लूड नहीं करा है। Virus are also microscopic, virus भी माइक्रोस्कोपिक होते हैं, मतलब बहुत छोटे, बहुत छोटे क्या बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। They however reproduce only inside the cell of the host organism which may be bacteria, plant और एनिमल। अब ये नई कहानी सुनिए आप। वायरस, फिलहाल एक वायरस जिसका अफेक्ट बहुत ज़्यादा है, कौन सा है? कोरोना। कोविड नाइन्टीन डिजीज़ बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो रहा है। तो ये वायरस जो होते हैं ये एक्चुअल में लिविंग और नॉन लिविंग दोनों प्रॉपर्टीज़ को शो करते हैं, दोनों एक करेक्टरिस्टिक होते हैं, लिविंग और नॉन लिविंग। वायरस अगर किसी प्लांट के अंदर चला जाए, किसी एनिमल के अंदर चला जाए, किसी बैक्टीरिया के अंदर चला जाए, या किसी भी लिविंग सेल के अंदर अगर वायरस इंट्रोड्यूस हो जाए तो ये वायरस जो है अपनी बहुत सारी कॉपी तैयार कर लेता है, तब तो ये काम करता है लिविंग सेल की तरह। और जब ये एटमॉस्फेयर में है सॉइल में है या कहीं पर भी है, बाहर के फिजिकल वर्ल्ड में कहीं पर भी है, तब ये किसका काम करता है? नॉन लिविंग का। मतलब वायरस केवल तभी काम करता है जब वो किसी होस्ट ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर चला जाता है। बाहर वायरस है, अगर वो बाहर है तो वो नॉन लिविंग है, लेकिन अगर बॉडी में एंटर कर गया तो वो क्या हो जाएगा? लिविंग सेल की तरह काम करेगा। फिर जो है आपको बहुत सारे वायरल डिजीज़, वायरस से होने वाले डिजीज़ेस के बारे में, कॉमन कोल्ड आप जानते हो, जो जुकाम होती है वो एक वायरस है जिसका नाम है राइनो वायरस, उसकी वजह से। इन्फ्लुएंजा नाम सुना होगा आपने, influenza H one N one पीछे बहुत ज़्यादा फैला था। कोरोना जो वर्तमान में अभी भी चल रहा है, तो ये कुछ वायरस से होने वाला डिजीज़ है। तो ये चैप्टर का अपन ने जो है इंट्रोडक्शन और बहुत कुछ जानकारी जो है इस वीडियो में करी। आगे वाले वीडियो में पूरा डिटेल और जानेंगे। Thank you for watching.